आर्पी भारत केवल ख़ग रहे हैं और कुछ नहीं नमस्कार मैं गुव अंचली आर्पी भारत में आपकार स्वारत करती हूँ तो चलिए शुबात करते हैं आज की किती प्रमुख बढ़े हाइ स्कूल में पढ़ने के लिए कई छात्र तो आये थे लेकिन शिक्षा विभाग की अविवस्था के करण उन्हें लोटना पड़ा पहला दिन साफ सफाई और सैनिटाइजेशन में ही गुजर गया करीब नौ महीने के बाद दस्वी और बार्वी की कक्षा के छात्रों की पढ़ाई शुरू करने के प्रतिशिक्षा विभाग कितना सक्रिये है यह तो पहले दिन स्कूलों में पढ़ाई आरंब नहीं होने से पता चलता है बरवाडी प्लस टू हाई स्कूल में करीब 25 से अधेक छात्र आये थे उन्हें 22 दिसंबर से पढ़ाई शुरू होने की बात कही गई जिससे उक्त चात्र घर लोट राचारे प्रफल चंद मिश्रा ने बताया कि स्कूल की सफाई और सैनिटाइजेशन किया गया पढ़ाई की व्यवस्था ठीक की जा रही है 22 दिसंबर से दस्वी और बारवी कक्षा के छात्रों को पढ़ाई के लिए बुढाया गया गया परियोजना अबालिका उच्छे विद्याले में दस्वी कक्षा के छे छात्राएं आई थे क्लासरूम की सफाई उनसे कराई गई उच्छक विक्रांत कुमार ने बताया कि स्कूल को सैनिटाइज कराया गया है समवद्दाता बदरी प्रसाथ की रिपोर्ट सभी विद्यालियों में सभी वर्ग को साथ सफाई कर दिया गया है और सबके सैनिटाइजेशन की प्रक्रिया चल रही है और यता समवद इतना जलदी हो सकेगा आज भर में हम लोग सैनिटाइज करा देंगे कल से बचों को रोटेशन वाइज में हम लोग गुलाएंगे फर्ष्ट हाफ में दस्वी क्रस के बचे रहे हैं और सेकन हाफ में त्वेल्थ क्रस के बचे रहे हैं आज पहुशे हैं बच्चे पढ़ने के लिए उनकी प्राई चालू हो पाई है? ओनलाइन परहाई तो बहुत पहले से ही चालू की गई थी, लेकिन ऐस बच्चें को साम्भीक तरपर हम भुला रहे हैं कल याने बाइस तारी को, बच्चे आ जाएगे, कलात को हम लोगो विशनर देश प्राफ हुआ है कि इस साथी बच्चे जो भी आ रहा है, उसके लिए आप लोगो को पूरू तैयारियां कर लेनी है, विज़ाले की प्राफ सफाई और इसकी सेनिटाइजेशन की दिवस्ता है का हम लोगों को खासा ख्याल लखना है जिसे कि कोई भी बचे प्रफावीत महीं हो पाएं, इसका खासा ख्याल लखा जा रहा है